Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपको दिखाऊंगी कि कैसे मैंने एक प्लांट के प्राइस पे चार से पाँच पौधे खरीद लिए। indoor plants जो कि थोड़े कॉस्टली आते हैं, जिसमें सबसे अच्छे लगते हैं palm. ये ledy palm के प्लांट हैं जो कि मैंने सिर्फ एक प्लांट के प्राइस पे ख़रीदे हैं। कैसे वो मैं आपको आगे दिखाती हूँ। जब भी हम नर्सरी जाते हैं, ख़ास करके indoor plants के शॉपिंग में, तो जब भी हम palm वगैरह ख़रीदते हैं तो हमें ध्यान देना है कि हम ऐसा प्लांट सेलेक्ट करें नर्सरी से जो कि काफ़ी सारी ब्रांचेस के साथ हो, बुशी प्लांट हो और साथ में मल्टीपल शूट उसमें से आ रहे हों। कई plants में बेबी plants आ रहे होते हैं। अगर हम सेलेक्ट करके थोड़ा सा इस तरह का प्लांट ख़रीदते हैं तो बेशक हम एक से चार बना सकते हैं। कुछ दिन पहले मैंने ledy palm का ये प्लांट ख़रीदा। प्लांट काफ़ी बुशी था, देखने में बहुत प्यारा सा लग रहा था और नीचे से मैंने देख लिया था कि इसकी बहुत सारी स्टेम्स दिख रही हैं, यानी कि इस प्लांट को मैं इजीली मल्टीप्लाई कर सकती हूँ। तो मैंने इसे झट से ले लिया था। जब मैंने सोचा कि इसे अब रिपोर्ट कर लेते हैं, मैंने इस प्लांट को मिट्टी में इस तरह से भिगो के रखा था रूट बॉल, ताकि इसका क्लियर हो जाए और मुझे दिख सके कि इसे मैं कैसे डिवाइड करूँ, क्योंकि जड़ें काफ़ी अकड़ी हुई थी इसकी। जब मैंने देखा तो इसकी जड़ें इतनी मैच्योर हो चुकी हैं, बिल्कुल ऐसा लग रहा है जैसे कि ये प्लास्टिक की जड़ें हो गई हों। और साथ में इसके इस तरह से कई सारे रनर्स या राइजोम्स निकल रहे थे, जिस तरह से स्नेक प्लांट में निकलते हैं नीचे से राइजोम्स और जुड़े रहते हैं और फिर वही आगे चल के जो है शूट बनता है, प्लांट बनता है। सेम उसी तरह से इसमें जो है कई सारे राइजोम्स जो बेबी plants हैं वो निकलने के लिए रेडी है। ये देखिए, ये देखिए बिल्कुल स्नेक प्लांट के जैसे जुड़े हुए हैं। तो मैंने इसे डिवाइड किया, ये मेन स्टेम से जुड़े हुए थे, उसे मैंने कैंची से कट किया, प्रूनर से कट किया और इसे खींच के मैंने जड़ों सहित डिवाइड किया। काफ़ी आसानी से हम इस प्लांट को मल्टीप्लाई कर सकते हैं और बहुत ही जल्दी ये ग्रोथ करके दोबारा से पॉट को भर देंगे। अगर मैं इस प्लांट को अलग-अलग नहीं करती तो शायद ये उतनी अच्छी ग्रोथ नहीं कर पाता, क्योंकि इसकी जड़ें बहुत जकड़ी हुई थी। मैंने काफ़ी हद तक इसकी जड़ें काट दी। देखिए जड़ें इतनी टाइट थी कि मुझसे प्रूनर से भी नहीं कट रही थी। हालांकि इस प्लांट को अलग-अलग करने में मुझे बहुत मेहनत लगी। इसकी जड़ें बुरी तरीके से अकड़ी हुई थी और मुझे ये भी ध्यान देना था कि जड़ें पूरी तरह से मुझे नहीं काटनी है, उतनी ही काटनी है जितनी कि एक्स्ट्रा है। तो मैंने इस प्लांट को जब अलग-अलग किया तो काफ़ी हद तक खींच खींच के कोशिश की कि इनकी कुछ जड़ें हर प्लांट के साथ आ सके और ऐसा ही हुआ। मैंने आराम से इनके पाँच जो है प्लांट बनाए, मतलब मैंने इसे चार बार डिवाइड किया और पांचवा ये प्लांट था। मैंने इसके पांच प्लांट बनाए और फिर इनको मैंने अलग-अलग पॉट में लगा दिया। पॉट में लगाने का वीडियो मैंने नहीं शूट किया क्योंकि आधे में मुझे ये काम छोड़ के जाना पड़ा था और बाद में फिर मैंने जल्दी से आके इसे जो है पॉट में डाल दिया था। क्योंकि ये इंडोर प्लांट है तो हम आसानी से इसे छोटे-छोटे पॉट में डाल के कहीं पे भी इंडोर डेकोरेट कर सकते हैं। ये एक एक प्लांट अलग से भी बहुत खूबसूरत लग रहा था। चलिए मैं आपको इसका फाइनल लुक दिखाती हूँ। तो ये देखिए, ये हैं वो जिनको मैंने रिपोर्ट कर दिया था। देखिए कितने प्यारे लग रहे हैं ना छोटे-छोटे पॉट में भी। तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। Okay friends, bye.